स्वागत है आपका Gadgets 360 Hindi पर। नमस्कार मित्रों, मैं हूं आपका दोस्त aditya nath jha. और iQOO Z3 एक ऐसा स्मार्टफोन था जो कि 20,000 रुपए से नीचे नीचे काफी बढ़िया वैल्यू फॉर मनी प्रोवाइड करता था। उसका सक्सेसर iQOO Z5 अभी हाल ही में मार्केट में आया है। 23,990 रुपए की प्राइसिंग पे शुरू होता है और कुछ नए बढ़िया बढ़िया फीचर्स के साथ आता है, जैसे कि स्टीरियो स्पीकर्स और भी कुछ परफॉर्मेंस इंप्रूवमेंट्स के साथ। पर क्या इसमें वो जो बदलाव है वो इसी के प्राइस सेगमेंट के अन्य स्मार्टफोन्स के मुकाबले इसको कंपीट करने लायक बनाते हैं कि नहीं? ऐसे कई सारे मुश्किल सवालों का जवाब देने आज मैं आपके साथ आ चुका हूं। तो अगर आप Gadgets 360 Hindi पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नीचे वो जो नोटिफिकेशन बेल है उसको दबा दीजिए और हम वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, जो iQOO Z3 था वो एक बढ़िया स्मार्टफोन था क्योंकि वो एक सही दाम पे सही फीचर्स के साथ आता था। पर ऐसा सेम हम नहीं कह सकते हैं iQOO Z5 के बारे में। जो iQOO Z5 है वो थोड़ा सा अलग है क्योंकि उसकी स्टार्टिंग प्राइस डेफिनेटली हायर है, जो कि 23,990 रुपए है बेस वेरिएंट के लिए। इसके अंदर काफी सारे फीचर्स जरूर आते हैं, पर क्या वो एक बढ़िया इसको प्रपोजिशन बनाते हैं as compare to Realme GT Master Edition या फिर Poco F3 GT। आइए जरा इसी बात पे थोड़ा सा प्रकाश डालते हैं। हमें मिला था 12 GB RAM और 256 GB storage वाला ऑप्शन iQOO Z5 का, और यही ऑप्शन जो है 26,990 रुपए पे उपलब्ध है भारत में। iQOO Z3 के खिलाफ कंपेयर करने पे यहाँ पे आपको नया Qualcomm का Snapdragon 778G processor देखने को मिलता है, स्टीरियो स्पीकर देखने को मिलते हैं, बड़ी 5000 mAh की बैटरी यहाँ पे आपको देखने को मिलती है। जो फोन है ये आता है डुअल सिम ट्रे के साथ और यहाँ पे कोई भी भाई माइक्रो SD card नहीं दे रखा है स्टोरेज एक्सपेंशन के लिए। जो iQOO Z5 है उसको देख के कुछ मामलों में तो iQOO Z3 के मुकाबले बढ़िया लगता है, जैसे कि बैक पैनल जो है वो अभी भी प्लास्टिक से बनी है, पर अब उसके ऊपर एक फ्रॉस्टेड टेक्सचर मिलता है जो कि एक बहुत ही बढ़िया काम करता है फिंगरप्रिंट्स को रेजिस्ट करने का। और ये जो फोन है हमारे हाथों से स्लिप भी नहीं हुआ था। जो कैमरा मॉड्यूल है वो बड़ा हो गया भाई साइज में, रेक्टेंगुलर सा हो गया है राउंडेड कॉर्नर्स के साथ, और ये बिल्कुल थोड़ा सा प्रोट्रूड करता है कैमरा के बैक सरफेस पे से। यहाँ पे एक 3.5 mm का हेडफोन जैक भी दे रखा है जो कि टॉप पे दे रखा है स्मार्टफोन के। अगर हम LCD screen की बात करें तो वो बढ़िया काम करती है, अगर आप इस बात को ध्यान में रखें कि iQOO Z5 का प्राइस कैसा है और व्यूइंग एंगल्स भी बहुत हद तक बढ़िया हैं। पर हमें एक थोड़ी सी चीज दिक्कत महसूस हुई कि एक माइल्ड येलो कलर यहाँ पे हल्का हल्का दिखाई दे रहा था पैनल के सबसे निचले हिस्से पे, और ये 6.67 इंच का 20:9 एस्पेक्ट रेशियो वाला डिस्प्ले है, जिसकी वजह से कुछ कुछ चीजों तक हाथ पहुंचाना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है क्योंकि लंबा सा फोन है। iQOO का क्लेम यह है कि यह डिस्प्ले HDR10 compatible है, पर हमें भैया सपोर्ट नहीं मिला ज्यादातर OTT applications में। Netflix और Amazon Prime में भी ये चीज नहीं देखने को मिल रही थी। जो Z5 है फिर भी एक काफी हद तक बढ़िया वीडियो स्ट्रीमिंग डिवाइस के तौर पे काम करता है क्योंकि इसमें स्टीरियो स्पीकर्स दे रखे हैं जो कि बहुत ही हद तक लाउड और क्लियर सुनाई दे रहे थे।
जो चीज हमारी टेस्टिंग टीम को नहीं पसंद आई इस फोन के बारे में वो ये था कि इसकी डिस्प्ले बहुत ही तेजी से स्मज हो जाती थी, यानी कि इसकी डिस्प्ले पे बड़ी ही तेजी से, पांडा ग्लास प्रोटेक्टेड डिस्प्ले है ये, और बहुत ही तेजी से इस पे स्मजेस, फिंगरप्रिंट्स आ रहे थे, जिसको साफ करना भी बड़ा मुश्किल काम था। जो iQOO Z5 है ये आता है Vivo के FunTouch OS 12 के साथ, जो कि Android 11 पे बेस्ड है। यहाँ पे एनिमेटेड विजेट्स दे रखे हैं जो कि सही काम करते हैं, पर बहुत ज्यादा डीपली इंटीग्रेटेड नहीं है, ना ही नेटिव एप्लीकेशंस के साथ ना ही थर्ड पार्टी एप्लीकेशंस के साथ। जो बाकी Software है वो एकदम FunTouch 11 जैसा ही महसूस होता है और काफी हद तक फ्लूइड महसूस हो रहा था क्योंकि यहाँ पे 120 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट दे रखी है। जो यहाँ पे Qualcomm का Snapdragon 778G दे रखा है वो डेफिनेटली एक बढ़िया इंप्रूवमेंट है 768G के मुकाबले, पर परफॉर्मेंस में जंप उतना भी ज्यादा नहीं है। गेमिंग परफॉर्मेंस काफी हद तक बढ़िया थी। iQOO Z5 आराम से कॉल ऑफ ड्यूटी मोबाइल चला पा रहा था फ्लूइडली, एकदम हाई ग्राफिक सेटिंग्स पे और हाई फ्रेम रेट सेटिंग्स पे बिना किसी नोटिसेबल हीटिंग इश्यूज के। Asphalt 9 Legends हम यहाँ पे आराम से स्मूथली खेल पा रहे थे डिफॉल्ट सेटिंग्स पे। यहाँ पे एक 4D game vibration का भी फीचर दे रखा है जिसको एक्टिवेट किया जा सकता है अल्ट्रा गेम मोड मेन्यू में या फिर गेम के साइड बार में। ये भाई वैसे नहीं काम कर रहा था जैसे हम एक्सपेक्ट कर रहे थे, कभी कभी अजीब अजीब सी वाइब्रेशंस दे रहा था जो कि कभी कभी बहुत ही देर से आती थी या फिर जिनका कोई मतलब ही नहीं बनता था। तो ये हमें बहुत हद तक डिस्ट्रैक्टिंग लगा गेम खेलते वक्त। जो iQOO Z5 है ये आता है 5000 mAh की बैटरी के साथ, जो कि एक हायर कैपेसिटी की बैटरी है iQOO Z3 के मुकाबले। आराम से ये बैटरी 1.5 दिन तक चल जा रही थी रेगुलर यूसेज के बावजूद। इस फोन पे हमको आराम से 21 घंटे और 57 मिनट तक का टाइम मिला HD video loop battery life test पे हमारे। और ये फोन का जो चार्जर है वो थोड़ा सा स्लो है, 44 वॉट का चार्जर बॉक्स के अंदर आपको ये मिलता है, पर फिर भी ये फोन की एकदम 0 से 100% बैटरी चार्ज कर देता है सिर्फ 1 घंटे और 10 मिनट के अंदर, जो कि किसी भी मामले में बुरा नहीं है। और आइए जरा फाइनली बात करते हैं iQOO Z5 के कैमरास के बारे में। तो दोस्तों iQOO Z5 आता है बड़े 3 रियर फेसिंग कैमरास के साथ, 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा सेंसर, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल सेंसर और एक 2 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा सेंसर। सेल्फी के लिए यहाँ पे एक 16 मेगापिक्सल का फ्रंट फेसिंग कैमरा दे रखा है। जो दिन के टाइम में हमने यहाँ पे फोटोज ली थी वो काफी हद तक सैचुरेटेड कलर्स के साथ आ रही थी और थोड़ा बहुत वहां पे प्रकाश युक्त रोशनी वाली क्षेत्रों में हमको एकदम बैंगनी सा रंग दिखाई दे रहा था, जिसको हम अंग्रेजी में पर्पल फ्रिंजिंग कहते हैं, वो कहीं कहीं पे देखने को मिल रही थी और कलर्स भी थोड़े ज्यादा सैचुरेटेड से थे कहीं कहीं पे। इसी के अलावा इन्हीं फोटोज को पहली दृष्टि पे देखने में तो बढ़िया लग रहे थे, पर इन फोटोज के अंदर जो फाइनल डिटेल लेवल था वो कम था, जैसे ही अगर आप इसको जूम करके देखेंगे तो। सेल्फीज यहाँ पे बढ़िया आई, बढ़िया डायनामिक रेंज के साथ, और एज डिटेक्शन पोर्ट्रेट मोड में औसत ही था, कोई ज्यादा खास नहीं था। जो इससे हमने अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा से फोटोज ली थी वो काफी हद तक पासेबल थी और ठीक ठाक थी, पर उनमें ब्लरी डिटेल्स आ रही थी और एजेस में तो बहुत ज्यादा ब्लर सा था।
और जो मैक्रो कैमरा है इसका वो आता है फिक्स्ड 4 सेंटीमीटर के फोकल लेंथ के साथ, तो उतना बढ़िया नहीं है चलाने में। और जो आउटपुट था वो बड़ा ही अलग सा और ड्रामेटिक सा लग रहा था भाई, क्योंकि उसमें ओवर शार्पनिंग अंधाधुंध कर रखी थी। और इससे अच्छा तो हम प्राइमरी कैमरा से ही जो क्लोजअप शॉट ले रहे थे वो ज्यादा सुंदर आ रहे थे। अपने छोटे भाई iQOO Z3 की तरह ही iQOO Z5 में भी एक चीज बहुत ही हद तक औसत देखने को मिली, वो थी लो लाइट में कैमरा परफॉर्मेंस। लो लाइट में ली गई फोटोज के अंदर जो डिटेल्स थी वो कोई ज्यादा खास नहीं आ रही थी और टेक्सचर्स भी भाई अजीब अजीब से थे, ऐसा लग रहा था कि उनको हाथ से किसी ने स्मज कर दिया हो। नाइट मोड पे स्विच करने पे भी ज्यादा मदद नहीं हो रही थी और उल्टा उससे इमेज में और कॉन्ट्रास्ट ही जा रहा था और कोई भी चीज इंप्रूव नहीं हो रही थी, डिटेल्स वगैरह इंप्रूव नहीं हो रही थी। जो लो लाइट में ली गई सेल्फीज थी उनमें तो भाई डिटेल बहुत ही कम था और बहुत ज्यादा सॉफ्ट दिखाई दे रही थी और एज डिटेक्शन भी औसत से भी नीचे था। जो वीडियोस हमने डे लाइट में ली वो काफी हद तक बढ़िया आ रही थी स्टडी फ्रेम रेट के साथ और उनमें स्टेबलाइजेशन भी काफी हद तक सुंदर था। और ये जो स्मार्टफोन था ये कई बार ब्राइट सीन्स को उतना अच्छे से हैंडल नहीं कर पा रहा था और उनको ओवर एक्सपोज कर रहा था। हमने कभी कभी ये भी नोटिस करा कि लाइट शिमरिंग का इफेक्ट आ रहा था जब हम डे लाइट में चल रहे थे, तो ये मामलों में थोड़ा सा पीछे है स्मार्टफोन। लो लाइट में जो वीडियोस थी उनमें डिटेल्स बहुत कम थी, स्टेबलाइजेशन चलो लो लाइट में भी काफी हद तक बढ़िया था पर फ्रेम रेट कम सा आ रहा था और shimmering effect low light footage में भी दिखाई दे रहा था। जो हमने इसे चलते हुए 4K video shoot करा वो काफी हद तक जिटरी सा दिखाई दे रहा था। iQOO अभी अपने iQOO Z3 की दुकान जो है वो बढ़ाने वाला है, यानी कि उसकी सेल खत्म होने वाली है कुछ समय में, पर अभी भी वो ऑनलाइन 17,900 रुपए के अराउंड मिल रहा है, जो कि एक बहुत ही लुक्रेटिव प्राइसिंग है। तो अगर आप ज्यादा वैल्यू फॉर मनी ऑप्शन के बारे में सोच रहे हैं तो आपको भैया iQOO Z3 ही उठाना चाहिए। वहीं अगर आप देखना चाहते हैं कि एक बहुत ही बढ़िया आपको स्मार्टफोन चाहिए जिसमें फास्ट चार्जिंग भी हो 65 वॉट की, जिसके अंदर आपको शायद से AMOLED display मिल रही हो, तो Realme GT का मास्टर एडिशन आपके लिए एक बेहतर चॉइस होगा। वहीं गेमर्स के लिए Poco F3 GT भी उपलब्ध है। Poco F3 GT में भाई मैगलेव ट्रिगर्स भी दे रखे हैं, RGB lighting भी है और बड़ी बैटरी भी है। भले ही उसका प्राइस थोड़ा सा ज्यादा है 26,999 पे। तो दोस्तों ये था हमारा रिव्यू iQOO Z5 smartphone का। आपको फोन कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। क्या आपको इसके फीचर्स बढ़िया लगे या क्या आपको हमारी वीडियो बढ़िया लगी, ये भी हमें कमेंट्स में जरूर बताइए। और मैं आपसे मिलता हूं हमारी अगली वीडियो में।